नमस्कार, मैं छत्तीसगढ़ अखबार के यूट्यूब चैनल इंडिया-आजकल के स्टूडियो से सुनील कुमार देश के कानूनों को लेकर एक नया समाचार है जिसे आपके सामने रखने के लिए मैं आज यहाँ मौजूद हूँ। दिसंबर के महीने में संसद ने देश में तीन कानून बनाए नए। दरअसल नया कानून कहना गलत होगा, तीन कानून पहले से चले आ रहे थे, उन कानूनों की जगह ये नए कानून बनाए गए हैं। एक किस्म से संशोधित हैं, घटाए गए हैं, जोड़े गए हैं, कहीं कड़े किए गए हैं, कहीं नर्म किए गए हैं। जो कानून थे तीन, उनके नाम मैं आपको बतलाऊं। अंग्रेजों के समय में बने हुए आईपीसी, ये एक कानून था, सीआरपीसी ये दूसरा कानून था, और इविडेंस एक्ट ये तीसरा कानून था। अभी तक जितना हमारे यहाँ की पुलिस की दूसरे एजेंसियों की जांच चलती है, कार्रवाई चलती है, जुर्म दर्ज होते हैं, मामले अदालतों तक जाते हैं, मोटे तौर पर अधिकतर काम इन्हीं तीन कानूनों के तहत होता था। अंग्रेजों के समय से चले आ रहे थे। बार बार ये बात उठती थी कि अंग्रेजों के समय से कानून चले आ रहे हैं, इनको बदलना चाहिए, इनको बदलना चाहिए, तो इनको बदला गया। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने संसद में इनको पेश किया। संसद का उन दिनों हाल जैसा चल रहा था, बहिष्कार, बहिर्गमन, इस तरह का। अगर मुझको ठीक से याद पड़ रहा है तो ये कानून भी कोई बहुत लंबी चर्चा के बिना ये पास हो गए, जैसे कि बहुत सारे कानून इन दिनों हो रहे हैं। इन तीन पुराने कानूनों की जगह जो नया कानून आ रहे हैं वो है भारतीय न्याय संहिता। अभी तक एक भारतीय दंड संहिता थी, ये भारतीय न्याय संहिता है, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता है और भारतीय साक्ष्य जो कि एविडेंस के लिए इस्तेमाल हुआ है। तो एक तो हिंदुस्तानी नामकरण हो गया है तीनों कानूनों का। ये तीनों कानून जो हैं कुछ कुछ मामलों में ये ज़्यादा कड़े हो गए हैं, कुछ मामलों में कुछ चीज़ की रियायत की गई है, कहीं सज़ा बढ़ाई गई है। जो एक चल रहा था राजद्रोह, सरकार की आलोचना करने पे कई जगह लग जाता था, सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये गलत है, उसको हटाया गया है, लेकिन उसकी जगह देशद्रोह रखा गया है कि अगर आपकी किसी बयान से, आपकी किसी हरकत से देश की सुरक्षा खतरे में पड़ती है तो आपके ऊपर वो कानून लगाया जा सकेगा। हालांकि इसमें थोड़ा सा गड़बड़ है मामला। गड़बड़ ये है कि सरकार जो चाहे वो उस बात को मोड़ सकती है, तोड़ सकती है कि ये देश की सुरक्षा खतरे में डालने वाला बयान है। लेकिन मैं उस बारीकी में भी अभी नहीं जा रहा हूँ। मैं आपके सामने एक सीमित बातचीत लेकर आया हूँ।
ये तीन प्रमुख कानून जो हैं, मेरा ख्याल है जुर्म से जुड़े हुए जितने मामले हैं उनका नब्बे फीसदी काम जो है इन्हीं तीन कानूनों के इर्द गिर्द होता है। ये एक जुलाई से लागू होंगे, ये अभी इसका नोटिफिकेशन जारी हुआ है एक जुलाई से। तो अभी यहाँ पर मार्च, अप्रैल, मई, जून इतने महीने हैं, तो ये एक जुलाई से ये नियम लागू होगा। तीन कानून पे अमल उस दिन से चालू हो जाएगा। अब इसके लिए हैदराबाद में जो नेशनल पुलिस एकेडमी है उसमें पुलिस अफसरों की ट्रेनिंग शुरू हो चुकी है। एक दूसरी खबर बतलाती है कि दो लाख से अधिक पुलिस वालों को इसके लिए ट्रेनिंग दी जाएगी। ये नेशनल पुलिस एकेडमी में भी हो सकती है, दूसरी जगहों पे भी हो सकती है, क्योंकि इन कानूनों का इस्तेमाल करने वाले जो पुलिस हैं उस पुलिस को अभी तक अंग्रेज़ों के कानून के इस्तेमाल में भी गफलत होती है। बहुत सारे मामले अदालत में जाके इसलिए मुजरिम छूट जाते हैं, आरोपी छूट जाते हैं कि अदालत कहती है आपने कानून के हिसाब से कार्रवाई नहीं की है, कानून के हिसाब से जब्ती नहीं की है, कानून के हिसाब से गिरफ्तारी नहीं की है, सही दफा नहीं लगाई है, बयान ठीक से दर्ज नहीं किए। ये अंग्रेज़ों के समय के कानून जो हैं उसकी समझ में भी आज हिंदुस्तान की पुलिस कमज़ोर है। सरकारी वकील, पुलिस के वकील ये भी आज थोड़ा अदालत में कहीं-कहीं लड़खड़ा जाते हैं, कई मामले हार जाते हैं। जज कड़ी टिप्पणी करते हैं कि जांच एजेंसी ने परले दर्जे की लापरवाही दिखाई है, मामले को साबित नहीं कर सकी है, सबूत जुटाए नहीं है, जब्ती ठीक से की नहीं है, बयान ठीक से लिए नहीं है। ये सब अंग्रेज़ों के कानून में आज हालत यह है। देश को आज़ाद हुए पचहत्तर बरस हो गए हैं, अमृत काल में ये हाल है कि हमारी जांच एजेंसियां उस कानून को भी अभी ठीक से अमल नहीं कर पा रही हैं। अब इसमें तो सारी दफाएं बदल गई हैं, सारी परिभाषाएं बदल गई हैं। अभी तो वकील इसको पढ़ के तैयार होने के लायक अभी नहीं है। मुझको लगता है कि एक जुलाई से जब ये तीन नए कानून इस्तेमाल शुरू होगा इनके ऊपर, एक अगले साल, दो साल, तीन साल का एक ऐसा ट्रांजिशन का पीरियड, एक ऐसा संक्रमण काल आएगा जिसमें पुराने कानून फेड आउट होंगे, बाहर जाएंगे, नए कानून लागू होंगे। कई तरह की जटिलता रहेगी। जांच एजेंसियों के छोटे-छोटे constable, head constable, ASI, SI, यही लोग जांच करते हैं। इनसे ऊपर के लोग गिने चुने मामलों में जांच करते हैं। ये लोग इन कानूनों की कितनी पढ़ाई करेंगे जिन्होंने रिटायर होने के करीब हैं और पिछले 25 साल से 30 साल से जो पुराने कानूनों के आधार पर ही काम करते आ रहे हैं, क्या वो आखिरी के कुछ साल की नौकरी में नए कानूनों को ठीक से समझ पाएंगे?
क्या दो चार पाँच साल का ये दौर ऐसा आएगा जिसमें मामले बहुत सारे कमज़ोर हो जाएँगे, देर होने लगेगी, गलतियाँ होने लगेगी, अदालत से लोग संदेह के लाभ में या सबूत पेश न होने से या जब्ती गलत होने से, गवाह टूट जाने से ज़्यादा छूटने लगेंगे? ये देखने की बात है। होता है, जब भी कोई नया कानून बनेगा तो इस किस्म की कई चीज़ें होती है। जीएसटी हिंदुस्तान में बना था, मेरा ख्याल है छः महीने के भीतर एक हज़ार संशोधन हुए थे जीएसटी में। अब धीरे धीरे जाकर वो ठीक हुआ है जीएसटी का कानून। इतने लंबे समय के बाद एक हज़ार संशोधन तो मुझको याद पड़ रहे हैं, शायद उससे भी ज़्यादा हुए थे, उसके बाद जाके वो ठीक हुआ है। जबकि जीएसटी का इस्तेमाल एक एक थाने में नहीं होना है, जीएसटी का इस्तेमाल टैक्स सलाहकार करते थे, तो वो सीमित जगहों पे बहुत पढ़े लिखे लोग किताबें लेकर उसका इस्तेमाल करते थे। यहाँ पर तो छोटे छोटे कर्मचारी हैं पुलिस के जो ये जांच करते हैं, एफआईआर लिखते हैं, बयान लिखते हैं। अब उनको फिर देखना पड़ेगा कि इसमें दफ़ा कौन सी लगेगी, किस दफ़ा में क्या आता है। तो मुझको ये लगता है कि जो दो लाख पुलिस वालों को ट्रेनिंग देकर तैयार करने की बात है, इसके साथ साथ जो कानून की पढ़ाई करने वाले जो लोग हैं, जो छात्र छात्राएं हैं, कानून की पढ़ाई करते हैं, शायद उनको भी इन तीन नए कानूनों की पढ़ाई जो है कई महीनों तक करवाना होगा, क्योंकि पुराने कानून को पढ़ के निकल रहे हैं, इम्तिहान दे रहे हैं, बदल गया। कानून को पढ़ाने वाले लोग जो हैं उनको भी समझने में दिक्कत होगी। अभी मैं आपको एक दिलचस्प बात बताता हूँ। इतिहास पढ़ाने के एक प्राध्यापक थे जो सोवियत संघ के समय का पढ़ाते आ रहे थे, सोवियत संघ का, जिसमें आसपास के कई देश सोवियत संघ का हिस्सा थे। बाद में विघटन हो गया सोवियत संघ का, रूस अलग हो गया और कई देश उससे निकल गए, संघ से अलग अलग देश बन गए। किताबें इतिहास की उतने तेज़ी से बदली नहीं थी, तो पुराने नोट्स जो थे प्रोफेसर साहब के पीले पड़े हुए कागज़ से लिखे हुए उनके नोट्स, जिस पे वो 10-20 साल से पढ़ाते आ रहे थे, रातों रात तस्वीर बदल गई। लोगों को समझ नहीं आया कि इसको कैसे पढ़ाया जाए, क्या पढ़ाया जाए। वो दौर शायद इंटरनेट का भी नहीं था, कम से कम हिंदुस्तान में तो नहीं था। बड़ी दिक्कत हुई थी, बड़ी परेशानी हुई थी लोगों को, कैसे इतिहास पढ़ाएं, कैसे राजनीति शास्त्र पढ़ाएं, सोवियत संघ और रूस के फ़र्क को कैसे पढ़ाएं। किताबें नहीं आ पाई थी कुछ साल तक ठीक ठाक। ये तीन कानून जो हैं मैं भी इन कानूनों के मेरिट पे नहीं जा रहा हूँ, खूबी और खामी पे मैं नहीं जा रहा हूँ। कुछ लोगों का ये भी कहना है कि इन कानूनों में पंद्रह दिन की हिरासत को घुमा फिरा के नब्बे दिन के लायक कर दिया गया है। जो बेकसूर लोग हैं उनको फांस के नब्बे दिन तक गिरफ्तार रख सकेगी सरकार, ऐसा कहना है लोगों का। मैंने उतना बारीकी में नहीं पढ़ा है। कई लोगों का ये भी कहना है कि आज भी देश में कई ऐसे कानून हैं जिसमें बिना जमानत जेल जो है वही सजा है। एक बार जमानत हो जाए फिर सजा वजा नहीं होती है। तो अगर किसी को 90 दिन तक ऐसा हिरासत में रखा जाएगा तो क्या होगा? लेकिन वो अलग बात है, पार्लियामेंट ने पास कर दिया है, हो सकता है सुप्रीम कोर्ट में इसको चुनौती दी गई हो, चल रहा हो मामला। लेकिन केंद्र सरकार और राज्य सरकार इन सबको, अदालतों को ये देखना चाहिए कि हमारी पुलिस, दूसरी जांच एजेंसियां, कानून की पढ़ाई, वकालत करने वाले वकील, अदालत में काम करने वाले बाबू, इन सबको कैसे तैयार किया जाए। इसके लिए केवल जांच अधिकारी या पुलिस को तैयार करने से नहीं चलेगा। और मुझको ऐसा सुनाई नहीं पड़ता है, कम से कम जो दो चार पांच राज्य के बारे में मैं पढ़ता हूँ, मुझको ऐसा सुनाई नहीं पड़ रहा है कि संसद ने दिसंबर में पास कर लिया है, उस पर अभी तक कोई ये लागू कर रहे हों, उसके ऊपर अमल की तैयारी को, ऐसा अभी तक सुनाई नहीं पड़ा है। तो मैं एक किस्म से ये याद दिलाने के लिए भी, यहाँ सभी संबंधित तबकों को याद दिलाने के लिए भी खड़ा हूँ कि एक जुलाई से ये जैसे स्कूल चालू होती थी एक जुलाई में हम लोगों के समय, उस तरीके से कानून आ जाएंगे। इस पे अमल करने की तैयारी आपकी कितनी है? या सरकार, अदालत, पुलिस सब हड़बड़ा जाएंगे? देख लीजिए, सोच लीजिए, इस बारे में सबको तैयारी करने की ज़रूरत है। बस आज इतना ही। आपको अगर हमारा ये वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन की बटन दबाइए, लाइक कीजिए, हमारे लिंक को अपने कुछ दोस्तों के बीच बढ़ाइए, हो सकता है उनको भी अच्छा लगे। टिप्पणी कीजिए, यूट्यूब के कमेंट बॉक्स में टिप्पणी कीजिए। चलते चलते एक छोटी सी अपील आपसे और कि अगर आप दोपहिया चौपहिया कुछ भी चलाते हैं, उसकी रफ्तार काबू में रखिए, नशा करके गाड़ी मत चलाइए, ओवरलोड गाड़ी मत चलाइए, बहुत सारे बच्चों को सामान को लाद कर दोपहिया मत चलाइए। रात को अगर नींद आ रही है तो चलती गाड़ी में झपकी लेने के बजाय किनारे रोक के सो जाइए दो तीन घंटा। हादसे किसी को नहीं छोड़ते हैं। खुद की सावधानी जो है वही आपकी ज़िंदगी बचा सकती है। फिर मिलते हैं।